Hello once again welcome back students. आज मैं एक नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ और आज का वीडियो इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि आपके एडमिट कार्ड में जो पॉइंट नंबर टू है, इंस्ट्रक्शन नंबर टू है आपके एडमिट कार्ड में, जहाँ पे लिखा हुआ है entry is not permitted after ten A M, या आपका एडमिट कार्ड का इंस्ट्रक्शन का point number three, you must report to the exam centre latest by ten A M. तो बहुत सारे बच्चों को ऐसा लग रहा है कि अच्छा दस बजे तक जा सकते हैं। बात तो सही है, दस बजे तक जा सकते हैं, लेकिन मेरा बच्चों आप लोगों से ये रिक्वेस्ट होगा कि दस बजे तक आप अपने Examination_Centre के जिस रूम में भी आपका रोल नंबर है, आप अपने सीट पर बैठ जाइए। तब तक आप बैठ जाइए, that will be beneficial for you. कैसे बेनिफिशियल है मैं अभी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। यहाँ पर स्क्रीन पर आप देख रहे हैं बेल रिंगिंग शेड्यूल को मैंने यहाँ पे डिस्प्ले किया है। Last entry in Examination_Centre भी दस ए एम है और लास्ट एंट्री के साथ साथ जो आंसर बुक्स, आंसर कॉपीज जो आपको, जिसमें आप आ, आ, अपने क्वेश्चन के आंसर्स लिखेंगे, वो कॉपी भी दस बजे बटना स्टार्ट हो जाएगा। तो अगर आप यहाँ लेट करते हैं पहुँचने में तो हो सकता है आपकी, आपको एंट्री नहीं मिले, और अगर किसी कारणवश एंट्री मिल भी गए स्पेशल रिक्वेस्ट में, तब फिर आपको वहाँ पे जो आगे का प्रोसेस है वो करने में लेट लग सकता है। तो इसलिए it is my humble request to all students who are going to appear in class tenth and twelfth examination term two in this year 2022, आप कृपया करके 10 के पहले, है ना, आप नौ साढ़े नौ बजे तक सेंटर पे पहुँच जाइए और ऑटोमेटिक आप, अ, सेंटर पे जब नौ साढ़े नौ पहुँच जाएँगे तो ऑटोमेटिक वहाँ पर आपको 10 के पहले आपके रूम में आपको पता है चल जाएगा कि आपको बैठना है। तो 10 बजे आपका आंसर बुक यानी क्या आपकी कॉपीज जिस पे आप आंसर लिखने वाले हैं वो डिस्ट्रीब्यूट होना स्टार्ट हो जाएगा। और उस समय एक लॉन्ग बेल बजेगा, एक लंबा बेल, हाँ एक लंबा बेल बजेगा बेल शेड्यूल के अकॉर्डिंग जो सीबीएसई ने रिलीज किया है। सेकंड है क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूट कब होगा। क्वेश्चन पेपर 10 बजे आपको आंसर कॉपी मिल जाएगा, क्वेश्चन पेपर आपको 10:15 में मिलेगा, क्योंकि वो 15 मिनट है वो आपको फिलअप करने में टाइम लगेगा। मेरे पुराने वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है तो उसमें देख लीजिएगा कि किस तरीके से वो फर्स्ट पेज जो आपको फिलअप करना है उसमें किस प्रकार से डार्क सर्कल करना है, नेम लिखना है, रोल नंबर लिखना है, सब मैंने उसमें विस्तार से बता दिया है। आप उसको जरूर एक बार देख लीजिएगा। इसी चैनल पे मेरे पुराने वीडियो को देख लीजिएगा। हाँ, मैंने जस्ट एक दिन पहले उसको अपलोड किया है, how to fill the first page of CBSE ten twelfth term two examination question, uh, answer copy करके है, आप उसे देख लीजिएगा। तो 10:15 में क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। उसके जैसे क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूशन का, अ, सिंबल एक सिंगल बेल बजेगा और क्वेश्चन पेपर आपके रूम में जो भी इन्विजिलेटर होंगे, जो असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट होंगे, वो डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। अब क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूशन क्यों किया जा रहा है? आप बोलेंगे कि सर एडमिट कार्ड में तो लिखा हुआ है कि पॉइंट नंबर 2 इंस्ट्रक्शन में कि time of commencement of examination is 10:30, कि परीक्षा तो 10:30 से शुरू होगी, तो ये 15 मिनट आपको क्वेश्चन पहले क्यों मिल रहा है? तो 15 minutes is for reading the question paper, 15 minute आपको क्वेश्चन पेपर पढ़ना है।
हर साल सीबीएसई बच्चों को पढ़ने के लिए समय देती है, तो 10:15 से लेके 10:30 तक, from, from 10:15 A M to 10:30 A M आपको क्वेश्चन पेपर को अच्छे से पढ़ना है। फिर से एक लॉन्ग बेल बजेगा after 15 minutes, that means on 10:30 तब आपकी परीक्षा शुरू हो जाएगी। कमेंसमेंट ऑफ एग्जामिनेशन, आपका परीक्षा स्टार्ट हो जाएगा 10:30 में। एक घंटा जब आपका परीक्षा हो जाएगा तो एक घंटे के बाद एक बेल बजेगी 11:30 में, जो आपको ये वार्न करेगी कि now 1 hour has completed, कि एक घंटा का समय अब समय समाप्त हो चुका है। जब one and half hour complete हो जाएगा, जब आ-, आपकी परीक्षा अगर 2 घंटे की है, हाँ जनरली मैक्सिमम पेपर 2 घंटे के है, तो आपको फिर से वन एंड हाफ आवर के बाद एक बेल बजेगी 12 बजे, हाँ वन एंड हाफ आवर, अ, में 12 बजे बेल बजेगा, जो सिंगल बेल रहेगा। और आपकी परीक्षा अगर 2 घंटे की है तो परीक्षा खत्म होने के पहले, सपोज कीजिए 10:30 में परीक्षा स्टार्ट हो रही है तो 2 घंटे की परीक्षा है तो 12:30 में खत्म हो जाएगी परीक्षा, तो 12:30 होने के 10 मिनट पहले, दैट मीन्स बारह बीस, ट्वेल्व ट्वेंटी पी एम, उस समय क्या होगा, फिर से एक सिंगल बेल बजेगा, जिसमें जो भी आपके क्लास में जो भी इन्विजिलेटर होंगे वो अपने डोर को क्लोज करेंगे। वो डोर को क्लोज रहता है, सीबीएसई प्रोटोकॉल और CBSE Instructions है जिनको वो फॉलो करेंगे। और एक फाइनल बेल फाइनली 12:30 में, अगर आपके 2 घंटे का पेपर है, 1 घंटे का या 1.5 घंटे का जैसा पेपर होगा उसके अकॉर्डिंग आपको पहले से पता रहेगा आपका पेपर कितने घंटे का है और क्या है। तो this is all about the things that I have concluded in this video. So आपका एग्जाम अच्छे से खत्म हो उसके लिए आपको best of luck. Thank you everyone for watching this video.